ਓਏ ਸੱਟ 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 ਦੇ ਸੱਟ ਟਾਲੋ ਟਾਲੋ ਟਾ ਟਾ।
और जो जो अब पूरी तरीके से वायरल हो चुका है, उसमें भी वो चीजें दिख रही हैं कि भारतीय सैनिक किस तरीके का जज्बा रखते हैं, हौसला रखते हैं और किस तरीके से कम संख्या में होने के बाद भी खदेड़ भगाते हैं। तो सैनिकों के हाथ बिल्कुल नहीं बंधे हैं, सैनिकों का जोश बहुत हाई है और सारे के सारे सैनिक यहाँ पर जो बात कर रहे हैं, अफसर बोल रहे हैं, वो यही कह रहे हैं कि चीन को हम पूरी तरीके से उसका इलाज जानते हैं, हम पूरी तरीके से तैयार हैं। और वाकई दिल खुश हो जाता है चित्रा ये सारी बातें सुन के, इनका हौसला देखकर, यहाँ की तैयारियां देखकर। पोस्ट है वहां की, चंद तस्वीरें मैंने देखी, लेकिन हम उसे दिखा नहीं सकते, साझा नहीं कर सकते। वहां पर भी बर्फ नहीं है सर, ठंड बहुत ज्यादा है, माइनस में तापमान है इस समय, लेकिन बर्फ की का कवर वहां पर नहीं है। बीस दिन से बर्फ पड़ी नहीं है। बहुत ऊंची चोटियों पर अब थोड़ी थोड़ी बर्फ देखते हैं जो अभी जम नहीं रही है, लेकिन अब आने वाले वीक में उसका फोकस है। पर ठंड बहुत ज्यादा है, जो विंड चिल फैक्टर यहाँ पर रहता है, लेकिन हमारे सैनिकों के पास, और खासकर जब हम बासठ के युद्ध से तुलना कर लेते हैं, खैर हम बहुत लंबा समय आए हैं और मुझे लगता है बहुत लंबा योगदान भी रहा है अलग अलग सरकारें जो रही हैं। अभी जो एक चीज परिवर्तित हुई है वो हुई है सड़कों की, कि हम LAC पे हम कहें तो लास्ट के जो एक किलोमीटर होगा जो पोस्ट तक जाने वाला रास्ता है, वहां पर अभी निर्माण चल रहा है। और बारिश की वजह से यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट में, पूरे नॉर्थ ईस्ट में दिक्कत भी होती है, लेकिन वहां निर्माण चल रहा है, वहां तेज रफ्तार से कोशिशें हो रही हैं और वो जो सड़क का जाल है वो आगे तक सर बढ़ाया जा रहा है। इक्विपमेंट तो हम सब रूबरू हैं कि किस तरीके से हमारे पास, और खासकर आर्टिलरी की तैनाती यहाँ पर बड़ी ताकतवर तरीके से की गई है, ऐसे की गई है कि जरा सा आपको एक आशंका हो और आप उन्हें आगे मूव कर सकते हैं, उस तरीके से यहां पर डिप्लॉयमेंट है। तो एक एक चीज को देखकर यहां विश्वास बढ़ता है, विश्वास बनता है। बस यही है कि सेना के पीछे सबको मजबूती से खड़े रहना है। सवाल सियासी जरूर होने चाहिए, सवाल सियासत के अगर नहीं होंगे तो शायद सैनिकों को कई सुविधाएं न मिल पाए, लेकिन सैनिकों के साथ तो मजबूती से खड़े रहना है। नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, सैनिकों को पलटवार की इजाजत नहीं, ऐसा नहीं है, और अभी से की बात भी नहीं है। जनरल सिवाच भी इस चीज को बताएंगे। बहुत सारी कहानियां होती हैं ना चित्रा, जो सैनिक हमें सुनाते हैं, जो हम यहाँ पर सुना नहीं सकते हैं। लेकिन इतना तो पूरे देश को हौसला रखना चाहिए कि हमारे सैनिक जिस तरीके से चीन को जवाब देते हैं, चीन की बोलती बंद रहती है, उसके जो अडल्ट सैनिक हैं वो आपको आंसुओं में भी नजर आ जाते हैं। और क्योंकि ये जितने भी क्लैश होते हैं उस समय, देखिए यहाँ पर प्रोटोकॉल है, यहाँ पर आपको अपने गोली बंदूक से नहीं आप पेट्रोलिंग करते हैं, बल्कि अलग हथियारों के साथ और डंडों के साथ करते हैं। और आपकी हर वीडियो रिकॉर्डिंग जरूरी है, और अभी से नहीं है बल्कि सड़सठ की भी हम तस्वीरें देखते हैं कि किस तरीके से जब उनकी पेट्रोल पार्टीज आती थी और अगर कहीं पर ऐतराज कर रही तो वो सारी चीजें डॉक्यूमेंट की जाती थी, दस्तावेज है हर चीज के। वही चीज यहाँ पर भी है, कोई भी पेट्रोल, और इसीलिए वीडियोज निकलते भी हैं, कोई भी पेट्रोल पार्टी है या फिर चीन की तरफ से आ रहे हैं तो चीन भी उसको रिकॉर्ड करता है और इंडिया भी उसको रिकॉर्ड करता है। इसीलिए हर वीडियो आप देखेंगे कि दो तरफ से जरूर बने हुए रहते हैं जो आगे चलकर किसी समय पर हमारे सामने आते हैं। तो उन सारे वीडियोस को भी अगर आप देखें, इस 9 दिसंबर की बात छोड़ दीजिए, जो जो वीडियो हम आज तक पर देखते भी हैं और जो जो अब पूरी तरीके से वायरल हो चुका है, उसमें भी वो चीजें दिख रही हैं कि भारतीय सैनिक किस तरीके का जज्बा रखते हैं, हौसला रखते हैं और किस तरीके से कम संख्या में होने के बाद भी खदेड़ भगाते हैं। तो सैनिकों के हाथ बिल्कुल नहीं बंधे हैं, सैनिकों का जोश बहुत हाई है और सारे के सारे सैनिक यहाँ पर जो बात कर रहे हैं, अफसर बोल रहे हैं, वो यही कह रहे हैं कि चीन को हम पूरी तरीके से उसका इलाज जानते हैं, हम पूरी तरीके से तैयार हैं। और वाकई दिल खुश हो जाता है चित्रा, ये सारी बातें सुन के, इनका हौसला देखकर, यहाँ की तैयारियां देखकर।